जैसे कि आपको तो पता ही होगा, जियो और एयरटेल वीआई ने अपना जो प्लान का प्राइस है वो इंक्रीज कर दिया और काफ़ी सारे लोग BSNL में शिफ्ट हो रहे हैं। बट मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कौन सा सिम आपके लिए बेस्ट होने वाला है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग तो BSNL में शिफ्ट हो रहे हैं, फिर वापस जो है सिम Port करवा रहे हैं एयरटेल में और एयरटेल का ही सिम यूज़ कर रहे हैं या जियो का ही सिम यूज़ कर रहे हैं। तो आपके लिए कौन सा सिम बेटर हो सकता है इस वीडियो में मैं आपको बता दूंगा। तो ये जो चार टेलीकॉम कंपनी है इसके जो प्लस पॉइंट है और माइनस पॉइंट है वो मैं आपको बता दूंगा, देन फिर आपको पता चल जाएगा, खुद ही आप डिसाइड कर पाओगे आपके लिए कौन सा सिम बेटर रहेगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जियो की, क्योंकि इन्होंने ही फर्स्ट टाइम सिम फ्री किया था और अनलिमिटेड डाटा कर दिया था, जिससे काफ़ी सारे लोग यूट्यूब पे आके काफ़ी सारी चीज़ें करने लग गए, यूट्यूबर बन गए और काफ़ी मतलब बम्प आया था सोशल मीडिया पे जियो की ही वजह से, क्योंकि दैट टाइम जियो एकदम फ्री था और 4G जो डाटा था वो अनलिमिटेड लोग यूज़ कर रहे थे, अनलिमिटेड कॉल का जो फैसिलिटी है जो भी है वो जियो नहीं लाया था। देन इसको देखते देखते एयरटेल भी अपना मतलब ये प्लान लॉन्च किए थे और दैट टाइम काफ़ी सारे टेलीकॉम कंपनी थी, बट जियो के आने के बाद वो सारे जो है बैंकरप्ट हो गए और बंद हो गई। बाकी के जो बचे हैं वी आई और एयरटेल ही बचा है और BSNL जो कि सरकारी टेलीकॉम कंपनी है जो कि अभी भी बची हुई है। अगर आप जियो का नया सिम लेने जाते हो तो उसमें क्या होता है कि 10 से 15 मिनट या आधे घंटे के अंदर ही आपका जो सिम है वो एक्टिवेट हो जाता है और कुछ वेरिफिकेशन होता है, आधार कार्ड और फिंगरप्रिंट और कुछ फोटो लेते हैं और आपको सिम दे देता है और सिम देने के बाद ही 10, 15 या 20 मिनट या आधे घंटे के अंदर ही आपका जो सिम है वो एक्टिवेट हो जाता है। अगर आपको जियो में 5G चाहिए तो जियो में 5G अवेलेबल है और अच्छी खासी आपको स्पीड भी मिल जाती है जैसे कि आपको पता है। बट जियो का जो नेटवर्क है ना वो आपको हर जगह नहीं मिलता है, कुछ एरिया में जियो का सिग्नल बिल्कुल ही नहीं आता है और काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्टी होती है। बट इनके जो कस्टमर केयर सपोर्ट है ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, कॉल उठ जाता है, बात करते हैं, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो सॉल्व भी करते हैं। तो जियो का जो है ओवरऑल ये है, थोड़ा सा जियो का जो प्लान प्राइस है एयरटेल से सस्ता है, 5G ले लो या कोई सा भी प्लान ले लो तो एयरटेल से जो जियो का प्लान है वो थोड़ा सस्ता ही आपको पड़ता है। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं एयरटेल की। जब आप एयरटेल का नया सिम लेने जाते हो तो वही सेम मतलब 10-15 मिनट या 20 मिनट के अंदर ही आपका जो सिम है वो एक्टिवेट हो जाता है, मतलब वही सेम वेरिफिकेशन, फोटो लेते हैं, आपका आधार जो है वेरीफाई करते हैं, आपका फिंगरप्रिंट लेते हैं, 10 से 15 मिनट और मैक्स टू मैक्स आधे घंटे के अंदर ही आपका जो है सिम है वो एक्टिवेट हो जाता है और आप उसे ईजिली यूज़ कर पाते हो। मतलब उसी दिन जिस दिन आप सिम लेते हो उसी दिन आप उस सिम को यूज़ कर पाते हो। और यहाँ पे क्या होता है कि आपको जो एयरटेल का नेटवर्क है ना वो हर जगह आपको मिल जाता है, ऑलमोस्ट हर जगह। अगर आप बेसमेंट में जाते हो तो भी ऑलमोस्ट वहाँ पे आपको नेटवर्क मिलता है और अगर आप सबसे ऊंची वाली बिल्डिंग पे भी चले जाते हो तो भी वहाँ पे आपको नेटवर्क मिल जाता है एयरटेल का। सो ओवरऑल एयरटेल का आपको जो नेटवर्क है वो हर जगह मिल जाता है। इवन आपको यहाँ पे दूसरे देशों में भी एयरटेल का नेटवर्क मिल जाता है। यहाँ पे आपको हर जगह काफी ऐसे कंट्री है जहाँ पे एयरटेल रन कर रही है, तो एयरटेल का जो नेटवर्क है वो आपको काफी ज्यादा मिल जाता है, काफी अच्छे एरिया में मिल जाता है। एयरटेल का नेटवर्क लेवल्स बहुत ही कम चांस में ही आपको देखने को मिलेगा। बाकी जियो में ऐसा होता है कि कई जगह नेटवर्क नहीं मिलता है। बट अगर हम प्लान की बात करें तो जियो से भी महंगा प्लान एयरटेल का है और एयरटेल में आपको 5G स्पीड मिल जाता है, बाकी जियो में भी आपको 5G स्पीड मिल जाता है। और अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे वीआई की। तो यहाँ पे वीआई में जो है आपको 5G स्पीड नहीं मिलता है, पहले मैं आपको बता दूं 4G स्पीड मिलता है। बट एक चीज मेरे को वी की सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ लगती है कि रात के 12 बजे से लेकर सुबह के 6 बजे तक आपको वी आई अनलिमिटेड डाटा देती है, जिसे आप यूज़ कर सकते हो। मतलब जितना आप यूज़ कर सको रात को उतना आप यूज़ कर सकते हो वी आई में, बट वी आई में 4G ही नेटवर्क है। बाकी अगर हम वी आई के नेटवर्क की बात करें तो इसका जो है जियो से स्लाइटली ख़राब ही है, मतलब इतना अच्छा नहीं है, जियो से बेटर नहीं है, जियो से थोड़ा सा डाउन कह सकते हैं। इनका नेटवर्क हर जगह आपको नहीं मिलता, मतलब मिल जाता है ऑलमोस्ट 90% आपको जो है वी आई का भी नेटवर्क मिल जाता है। बाकी यहाँ पे भी इनका कुछ जगह ऐसा है कि आपको नेटवर्क मिलने में दिक्कत होती है। बाकी अगर हम वी आई के प्लान प्राइस की बात करें तो सेम ही है, जियो और एयरटेल जितना ही इनका भी मतलब सिमिलर है, थोड़ा बहुत ही लिटिल बिट ही चेंज होगा, बट ये जो प्लान प्राइस है वी आई के भी ऑलमोस्ट जियो और एयरटेल जितने ही हैं। और अब हम बात कर लेते हैं BSNL की। तो देखो यार BSNL में सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे 5G स्पीड आपको नहीं मिलने वाला है, और कहीं कहीं तो आपको 4G स्पीड भी नहीं मिलने वाला है, और कहीं कहीं तो आपको 3G स्पीड भी नहीं मिलने वाला है। मतलब अभी तक BSNL ने सही से 4G भी रोल आउट नहीं किया है। कुछ ऐसे एरिया है जहाँ पे 4G चलता है BSNL का, बट ऐसे 90% एरिया है जहाँ पे BSNL ने 4G कवर नहीं किया। बट हाँ, BSNL की तरफ से एक बहुत अच्छी बात ये सुनने में आई है कि BSNL ने TCS के साथ 15,000 करोड़ का डील साइन किया है। TCS यानी कि जो टाटा की कंपनी है वो हेल्प करेगी 4G और 5G नेटवर्क को स्पीड से रोल आउट करने में। तो आने वाले समय में BSNL का आपको 4G और 5G भी देखने को मिल जाएगा, बट 5G थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट 4G 3 से 4 महीने के अंदर ही आपके पूरे एरिया में, मतलब ये पूरे इंडिया में रोल आउट हो जाएगा। BSNL के जो प्लान है ये जितने भी मैंने आपको सिम बताया, जियो, एयरटेल, वी आई, इन सबसे आपको सस्ता मिलेगा। मतलब मैं आपको चार्ट दे दूंगा, आप एक बार वीडियो पॉज करके देख लेना, कंपेयर कर लेना। BSNL का प्लान, वी आई का प्लान, जियो का प्लान, एयरटेल का प्लान मैं आपको दे दूंगा स्क्रीन पे, आप सही से देख लेना। सबसे जो सस्ता प्लान है वो आपको BSNL का ही देखने को मिलेगा। अब आपने यहाँ पे BSNL का प्लान देखा होगा तो आपको लगा होगा कि चलो यार हम BSNL का सिम लेने जाते हैं। तो जैसे ही आप BSNL के ऑफिस जाते हो या ऑनलाइन, यहाँ पे अभी आई थिंक कि इतनी सुविधा नहीं है, 90% चांस है कि आपको BSNL का सिम लेने के लिए BSNL के ऑफिस में ही जाना पड़ेगा। तो BSNL के सिम लेते समय आपको मल्टीपल वेरिफिकेशन देने होते हैं, काफी सारे आपको फॉर्म फिलअप करने होते हैं, फोटो देनी होती है आपको, जो कि यूजुअली जियो, एयरटेल, वी आई में भी आपको देनी पड़ती है। आधार वेरिफिकेशन देना पड़ता है, फिंगरप्रिंट देना होता है, मतलब काफी सारे हैं। सो ओवरऑल कहने का मतलब यही है कि अगर आप BSNL का सिम लेने जाते हो तो काफी सारे मल्टीपल स्टेप कंप्लीट करने होते हैं, जो भी प्रोसेस डिटेल है वो आपको कंप्लीट करना होता है, तब आपको सिम मिलता है। और सिम आपको एक दो घंटे के अंदर एक्टिवेट नहीं होता है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट एक दिन लग जाता है आपका सिम एक्टिवेट होने में, बट स्टिल एक दिन के अंदर आपका जो BSNL SIM है वो एक्टिवेट हो जाता है। बाकी अगर आप जियो और एयरटेल वीआई से BSNL में Port करवाते हो तो यहाँ पे आपको एटलीस्ट तीन से चार दिन का टाइम देना पड़ता है, तभी आपका जो सिम है वो BSNL में Port होता है। तो काफी लेंथी प्रोसेस है, बट एज कंपेयर अगर हम जियो एयरटेल वीआई की बात करें तो इन सारे सिम में आपको Port होने में एक दिन का ही यानी कि चौबीस घंटे का ही टाइम लगता है आपको। और BSNL का जो कस्टमर सर्विस है ना वो इतना ज्यादा अच्छा नहीं है जितना ज्यादा जियो एयरटेल वीआई का। यहाँ पे कस्टमर सर्विस काफी ज्यादा अच्छा है, बट यहाँ पे अगर BSNL की बात करें तो इतना रूडली कभी-कभी ये सब बात करते हैं जिससे भाई दोबारा कॉल लगाने का मन नहीं करता है। तो हाँ, यहाँ पे आपको कस्टमर सपोर्ट जो है थोड़ा बहुत मतलब इरिटेटिंग सा लगेगा। मतलब अगर आप कोई कंप्लेन भी लेके जाते हो ना तो वो बोलेंगे सॉल्व कर देंगे, सॉल्व कर देंगे, बट वो सॉल्व नहीं करते हैं। और अगर हम BSNL के नेटवर्क की बात करें तो यहाँ पे जो BSNL का नेटवर्क है ना एकदम ही अपोजिट है। मतलब यहाँ पे BSNL का जो नेटवर्क है आपको रूरल एरिया में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। मतलब जो BSNL का नेटवर्क है ना वो आपको गाँव देहात में काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाता है। जो हिली एरिया होता है ना उसमें आपको जो BSNL का नेटवर्क है वो अच्छा देखने को मिल जाएगा एज कंपेयर अगर हम जियो एयरटेल की बात करें। बाकी अगर आपको ये जानना है कि BSNL का नेटवर्क आपके एरिया में है या नहीं है तो मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक वेबसाइट का लिंक दे दूंगा, तो जाके वहाँ पे चेकआउट कर लेना। आपके एरिया में वो उस वेबसाइट में आपको बता देगा कि आपके एरिया में BSNL के कितने टावर लगे हुए हैं। तो आप जो है जूम आउट करके या जूम इन करके देख सकते हो आपके एरिया में जितने भी BSNL के टावर होंगे या जियो के टावर होंगे या एयरटेल के टावर होंगे या वी आई के, इन सब के नेटवर्क आपको उस एरिया में दिखा देगा या जितने भी टावर हैं वो आपको दिखा देगा। एक बार उस वेबसाइट पे जाके चेक कर लेना कि आपके एरिया में कौन से सिम का नेटवर्क काफ़ी ज़्यादा अच्छा मिल रहा है, तो वही वाला सिम आपके लिए बेटर होगा। बाकी जो लोग ज़्यादा ही ट्रैवल करते हैं तो I don't think कि उनके लिए BSNL अच्छा रहेगा, क्योंकि BSNL का जो नेटवर्क है वो आपको हर जगह नहीं मिलता। कई बार तो अगर आप रूम के अंदर चले आते हो ना तो भी आपको यहाँ पे BSNL का नेटवर्क नहीं मिलता। BSNL का नेटवर्क शहरों में इतना ज़्यादा नहीं है जितना ज़्यादा रूरल एरिया में है, यानी कि गाँव में है, पहाड़ों पे है, वो आपको वहाँ पे जो है काफ़ी अच्छा नेटवर्क देते हैं BSNL का। बट हाँ, शहरों में जियो एयरटेल वी आई का काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, बट धीरे धीरे BSNL भी शहरों में आ रही है, जैसे कि टीसीएस के साथ इनका डील साइन हुआ है, तो काफ़ी ज़्यादा फास्ट जो है ये अपना नेटवर्क हर एक एरिया में बिछा रही है, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो सकती है। बाकी मैंने जो आपको बताया कि अगर आपको कोई सा भी सिम लेना है तो वो आपको एक बार देख लेना है किसी भी कंपनी का कि आपके एरिया में उस सिम का टावर या उस सिम का जो नेटवर्क है वो अच्छे से आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सो होप करता हूँ कि आपको इस वीडियो के देखने के बाद क्लियर हो गया होगा कि कौन सा सिम आपको लेना चाहिए। बाकी वीडियो कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। वीडियो बनाने में एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगता है, मतलब बोलते बोलते <coughs> खांसी आ रही है, बट फिर भी मैं बोल रहा हूँ, तो या यार इसके लिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।